BHAKTMAAL श्री राधे, जय श्री कृष्णा, श्री राधा वल्लभो जयति, श्री हित हरिवंश जयति।
भक्तिरस बोधिनी टीका। जिनके हृदय में श्री कृष्ण के चरण कमल स्थित हैं उन्हें NABHA JI नमन करते हैं और उनके चरण रेणु की इच्छा प्रकट करते हैं। श्रुतदेव जी ने श्री कृष्ण का अभिनंदन किया, परंतु उनके साथ आए ऋषियों को अनदेखा कर दिया। तब श्री कृष्ण ने उन्हें बोध कराया कि उन्हें पहले नमस्कार करें, वे श्री कृष्ण को अधिक प्रिय है। वाल्मीकि जू का टीका। दोनों वाल्मीकि की कथा प्रमुख है। एक तो भील जाति के होते हुए नारद ऋषि के संपर्क में आए और मरा मरा बोलकर भी राम नाम जपते हुए राम नाम से तर गए और उन्होंने रामचरितमानस की रचना करी। दूसरे वाल्मीकि जी राजा युधिष्ठिर के यहाँ पांडवों की झूठन उठाते थे। वे एक परम भक्त थे, वे अपनी भक्ति को गुप्त ही रखते थे। एक बार की बात है, धर्मपुत्र राजा युधिष्ठिर ने बड़ा भारी यज्ञ किया। उसमें इतने ऋषि महर्षि पधारे कि संपूर्ण यज्ञ स्थल भर गया। भगवान श्री कृष्ण ने वहां एक शंख स्थापित किया और कहा कि यज्ञ के पूर्ण हो जाने पर यह शंख बिना बजाए ही बजेगा। यदि नहीं बजे तो समझिए कि यज्ञ में अभी कुछ त्रुटि है, यज्ञ पूरा नहीं हुआ। वही बात हुई। पूर्णाहुति, तर्पण, ब्राह्मण भोजन, दान दक्षिणा आदि सभी कर्म विधि समेत संपन्न हो गए, परंतु वो शंख नहीं बजा। भगवान श्री कृष्ण बोले, शंख न बजने का रहस्य सुनिए। इसका रहस्य ये था कि किसी भागवत ने प्रसाद ग्रहण नहीं किया था। भागवत वही मानव है जो हर मनुष्य में अपने भगवान के दर्शन करता है, हर स्थिति को भगवान का हुक्म मानता है, जिसे अपनी जाति, विद्या, ज्ञान आदि का अहंकार बिल्कुल न हो और अपने को दासों का दास मानता हो। तेरा नाम गुरु जो ध्याय, जन्म जन्म के मोह माया से छूट जाए। मन राक्षस है, ये जलकर भस्म हो जाना चाहिए। भागवत भाव हमें उठाने वाला है, भागवत विस्मृति हमें गिराने वाली है। भगवान का भक्त स्वयं को प्रकट नहीं करता, प्रकृति उसे प्रकट करती है। प्रकृति जो स्वयं प्रभु की चेरी है। भक्ति करे पाताल में और प्रकट होए आकाश में। बीज तो धरती में जाकर गुम हो जाता है, फिर भी वो वृक्ष बनकर प्रकट होता है और कितने फूल पत्तियां प्रकट होती है उस एक बीज में से। राजा युधिष्ठिर को यही कहा गया कि यज्ञ संपूर्ण होने के लिए किसी भागवत को भोजन करना होगा। सभी व्यक्ति चकित हो गए कि ऐसा भागवत कौन है। भारत भूमि ऐसे भक्तों के तप पर ही जीवित है, क्योंकि ऐसे भक्त अपने आप को छुपा कर रखते हैं, क्योंकि उनको लगता है कि संसार में आने से वे झूठे हो जाएंगे। इस्कॉन वाले कितने तन्मय होकर पूजा करते हैं, आनंद में रहते हैं। हम तो विदेश जाने की लालसा रखते हैं केवल धन के लिए। अपने संस्कारों की रक्षा करनी चाहिए।
भगवान जब वाल्मीकि भक्त का नाम लेते हैं तो उन्हें लगता है कि कहीं वे बुरा ना मान जाए। उन्हें लगा कि वो कुछ पाप करे रहे हैं, परंतु यज्ञ पूर्ण करने हेतु वाल्मीकि जी का नाम भी उजागर करना था। वाल्मीकि भक्त के अंग से भक्ति झलकती थी। भीम और अर्जुन उनको निमंत्रण देने गए। जब भगवान ने उन्हें सतर्क करते हुए हृदय की बात खोलकर कही जाते तो हो पर सावधान रहना, भक्तों की भक्ति का भाव अत्यंत दुर्लभ और गंभीर है। उनको देखकर मन में किसी प्रकार का विकार न लाना, अन्यथा तुम्हारी भक्ति में दोष आ जाएगा। दोनों ने भक्त वाल्मीकि के घर पहुंचकर उसके चारों ओर घूमकर उसकी प्रदक्षिणा की। आनंद से झूमते हुए पृथ्वी पर पड़कर साष्टांग दंडवत प्रणाम किया। भीतर जाकर देखा तो उनका उपासना गृह बड़ा सुंदर था। अर्जुन और भीमसेन ने सविनय निवेदन किया, भक्तवर, कल आप हमारे घर पर पधारिए और वहां अपनी जूठन गिराकर हमारे पापग्रहों को दूर कीजिए। हम सबको परम भाग्यशाली बनाइए। भगवान श्री कृष्ण ने द्रौपदी को अच्छी प्रकार से सिखाया कि तुम सभी प्रकार के व्यंजनों को अच्छी प्रकार से बनाओ। तुम्हारे हाथों की सफलता आज इसी में है कि भक्त के लिए सुंदर रसोई तैयार करो। द्रौपदी ने सर्वश्रेष्ठ प्रसाद बनाया। भीम और अर्जुन वाल्मीकि जी को ले आए। रसमय प्रसाद का कौर लेते ही शंख बज उठा, परंतु थोड़ी देर बजकर फिर बंद हो गया। श्री कृष्ण शंख पर क्रोधित हुए कि निरंतर क्यों नहीं बजता है। तब शंख ने बताया कि आप द्रौपदी के पास जाकर उनसे पूछिए, आप मन से यह मान लीजिए कि मेरा कुछ भी दोष नहीं है। जब द्रौपदी से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि शंख का कथन सत्य है। भक्त जी खट्टे मीठे आदि रसों के सभी व्यंजनों को एक में मिलाकर खा रहे हैं, इससे मेरी रसोई करने की चतुरता धूल में मिल गई। अपनी पाक विद्या का निरादर देखकर मेरे मन में ये भाव आया कि आखिर है तो ये श्वपच जाति के ही, ये भला व्यंजनों का स्वाद लेना क्या जाने। तब भगवान ने सब पदार्थों को एक में मिलाकर खाने का कारण पूछा। भक्त श्वपच वाल्मीकि ने कहा कि इनका भोग तो आप पहले ही लगा चुके हैं, अतः पदार्थ बुद्धि से अलग अलग स्वाद कैसे लूं? पदार्थ तो एक के बाद दूसरे रुचिकर और अरुचिकर लगेंगे, फिर इसमें प्रसाद बुद्धि कहाँ रहेगी? मैं तो प्रसाद का सेवन कर रहा हूँ, व्यंजनों को नहीं खा रहा हूँ। ये सुनकर भक्त वाल्मीकि में द्रौपदी का अपार सद्भाव हुआ। शंख जोरों से बजने लगा। लोग भक्त की जय जयकार करने लगे। इस प्रकार यज्ञ पूर्ण हुआ और भक्त वाल्मीकि जी की महिमा का सबको पता चल गया। वाल्मीकि भक्त ने बताया कि एक बार जब प्रभु भोजन का रस लेकर उसे प्रसाद बना चुके हैं तो उसमें फिर रस लेना अपराध है, इसलिए उन्होंने सारा प्रसाद एक साथ मिला लिया और प्रसाद में रस लेना अपराध माना। श्री राधे।